सभी CTET अभ्यर्थियों का एक बार फिर से हार्दिक अभिनंदन। आज हम लोग CTET PAPER 2 सामाजिक अध्ययन 20 सितंबर 2015 के पेपर पर चर्चा करेंगे और चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है हमारा, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 सामाजिक विज्ञान के संदर्भ में यह सुझाती है कि बच्चे विद्यालयी जीवन का मेल, पहला है किताबी ज्ञान से जुड़ा होना चाहिए, दूसरा है शिक्षकों की अपेक्षा के साथ होना चाहिए, तीसरा है कक्षा के जीवन से होना चाहिए, चौथा है बाहर के जीवन के साथ होना चाहिए। तो जाहिर सी बात है कि हम लोग यही कहते हैं सामाजिक अध्ययन क्या है, समाज का अध्ययन। और वहाँ पर देखो किताबी ज्ञान नहीं हो सकता, शिक्षकों की अपेक्षाएं उनके अनुसार भी नहीं होना है, कक्षा के जीवन होना चाहिए नहीं, बाहर के जीवन के साथ जुड़ा होना चाहिए, दैनिक जीवन से जुड़ा होना चाहिए। ठीक है, अब हमारा प्रश्न संख्या 2, सबसे प्राथमिक विकल्प चुनिए। उच्च प्राथमिक स्तर के विद्यार्थियों को सामाजिक विज्ञान की परियोजना के तहत क्षेत्र भ्रमण करने को कहा जा सकता है, जिससे कि पहला ऑप्शन लिखा है विद्यार्थी मस्त रहे और शिक्षक अन्य कार्य को करने के लिए मुक्त हो जाते हैं, नहीं, ऐसा कोई उद्देश्य नहीं होता है। फिर लिखा है यह परियोजना पूर्ण करने की अनिवार्य आवश्यकता को पूर्ण करता है, भाई ये भी कुछ नहीं है। ठीक, फिर लिखा है ये विद्यार्थियों के लिए भागीदारी बढ़ाता है और आनंदमय होता है, नहीं। फिर लिखा है ये अवधारणा और विचारों के साथ वास्तविकताओं की तुलना करने में योग्य बनाता है। जब हम किसी हिस्टोरिकल टूर जाएंगे, जो हमने इतिहास में पढ़ा है उसका वहाँ पे जब मेल होगा कि कैसा क्या था, तो उस चीज़ के लिए क्षेत्र भ्रमण किए जाते हैं। ठीक है, अब हमारा प्रश्न संख्या 3, उच्च प्राथमिक स्तर पर भूगोल के शिक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि सबसे अधिक उपयोगी है? पहला कह रहा है कहानी सुनाना, दूसरा कह रहा है वाद विवाद, तीसरा कह रहा है परिचर्चा, चौथा कह रहा है क्षेत्र भ्रमण। तो जो उच्च प्राथमिक स्तर पर भूगोल का शिक्षण जो है वो क्षेत्र भ्रमण जो है उपयुक्त विधि होती है, क्योंकि उसमें क्या है, अभी पीछे वाले क्वेश्चन में भी चर्चा हुई थी, बच्चा वास्तविकताओं से परिचित होता है और वो जान पाता है कि जो किताब में है वो वहाँ वास्तविकता में भी है और कुछ अच्छा सीख सकता है, उसको ग्रहण कर सकता है। ठीक है, तो क्षेत्र भ्रमण यहाँ पे सबसे उपयुक्त मेथड होगा। अब हमारा प्रश्न संख्या 4, उच्च प्राथमिक स्तर पर सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन की पाठ्य पुस्तक का शिक्षण निम्नलिखित में से किस एक उपागम पर बल देता है? पहला लिखा है रट करके सीखना, देखो एनसीएफ 2005 रट करके सीखने के लिए तो मना करता है।
दूसरा कह रहा है अवधारणाओं के संश्लेषण से सीखना, ये भी नहीं होगा, ठीक है, विश्लेषण हुआ ही नहीं और संश्लेषण। फिर लिखा है वास्तविक जीवन की स्थितियों में सीखना, जो समाज है उसी से सामाजिक अध्ययन बना है, तो वास्तविक जीवन की स्थितियों से सीखना बढ़िया है, ठीक है। फिर है विभिन्न प्रकार के बाजार विषय को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना सबसे अधिक उचित होगी। पहला लिखा है दुकानदारों के उत्पादों को खरीदने में बेचने के दामों की तुलना करना। दूसरा लिखा है कक्षा कक्ष में बाजारों से खरीदे हुए उत्पादों की प्रदर्शनी लगाना। तीसरा कह रहा है अखबारों और पत्रिकाओं से बाजार पर कोलाज तैयार करना। चौथा लिखा है शॉपिंग मॉल में बेचे जाने वाले उत्पादों को देखने के लिए जाना। अब हमें पढ़ाना है विभिन्न बाजार, ठीक है। तो विभिन्न बाजार पढ़ने के लिए सबसे पहले हमें ये जानना जरूरी है कि कौन सी चीज़ कितने में खरीदी जा रही है और बेचने में कितना उनके अंतर्गत अंतर है, किस कारण से हम दुकान चला रहे हैं, क्या होता है उत्पादन और उत्पाद। अब हमारा प्रश्न है कि अशोक के अधिकतर शिलालेख या अभिलेख निम्नलिखित लिपियों में से किसमें लिखे गए हैं। पहला लिखा है तमिल, दूसरा लिखा है ओशिकी, तीसरा लिखा है देवनागरी, चौथा लिखा है ब्राह्मी। तो यहाँ पर जो सही है वो ब्राह्मी है और इस ब्राह्मी को भी जो है बदला जा सकता है। तो इसके चार जो लिपियां हैं उसमें अशोक के शिलालेख हमें मिले थे या अभिलेख हमें मिले थे। पहला है ब्राह्मी जो आपके प्रश्न में आ गया है, ठीक है। दूसरा है खरोष्टी, ये आप ध्यान रखना। तीसरा है ग्रीक और चौथा है आर्मेइक, आर्मेइक। अब प्रश्न ये भी बन सकता है कि किस लिपि में नहीं लिखा गया है, तो तीन इसमें से दी हुई होगी, एक नहीं होगी, या ब्राह्मी को इन चार से वो रिप्लेस कर सकता है, क्वेश्चन में बदलाव आ सकता है, तो आप ध्यान रखेंगे इन चार लिपियों में उसके अभिलेख थे, ठीक है। अब हमारा प्रश्न है कि कुछ आरंभिक हिंदू मंदिरों में एक हॉल होता था जहां लोग इकट्ठा हो सकते थे, इस स्थान को कहा जाता था। तो पहला लिखा है ग्राम भोज का, दूसरा लिखा है गर्भगृह, इसकी चर्चा पहले हुई थी जिसमें बताया था पिछले पेपर में कि यहाँ पे देवी देवताओं का निवास स्थान होता था। फिर है प्रदक्षिणा पथ और चौथा है मंडप। तो यहाँ का जो आंसर होगा वो होगा मंडप, ठीक है। अब हमारा प्रश्न है विनय पीटक ग्रंथ निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो आपको पता होना चाहिए, विनय पीटक, सूत पीटक और अभिधम पीटक, ये तीन पीटक थे और ये तीनों पीठक किससे संबंधित है? बौद्ध संघ से संबंधित है, ठीक है। और तीन जो है इसके अलावा त्रिरत्न वो जैन धर्म से संबंधित है, पीछे भी इस प्रश्न में चर्चा हो चुकी है, तो आप ध्यान रखें त्रिरत्न और त्रिपीटक दोनों में अंतर है। त्रिरत्न जैन धर्म से है, त्रिपीटक बौद्ध धर्म से है। अब हमारा प्रश्न है, राजा हर्षवर्धन के दरबारी कवि बाणभट्ट काफी फेमस कवि थे और उन्होंने उनकी जीवनी किसकी, राजा हर्षवर्धन की जीवनी हर्षचरितम निम्नलिखित भाषाओं में से किस भाषा में लिखी? पहला है प्राकृत, दूसरा हिंदी, तीसरा उर्दू, चौथा है संस्कृत। तो हर्षचरितम जो है वो संस्कृत भाषा में लिखी गई थी। अब हमारा प्रश्न संख्या दस, जैन और बौद्ध भिक्षु भिक्षुणियों के लिए आरंभिक विहार बने होते थे। पहला है मिट्टी के, दूसरा पत्थर के, तीसरा लकड़ी के, चौथा ईंटों के। तो इनके जो मकान बने होते थे वो पत्थर के बने होते थे। अब हमारा प्रश्न संख्या ग्यारह, कन्नौज पर लंबे समय तक त्रिपक्षीय संघर्ष किन तीन राजवंशों के बीच चला? पहला लिखा है गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और चोल। चोल लिखा वाला चाहिए था यहाँ पे। दूसरे ऑप्शन में पाल, राष्ट्रकूट और गुर्जर प्रतिहार, और तीसरे में लिखा है गुर्जर प्रतिहार, पाल और चोल। चौथे में लिखा है राष्ट्रकूट, चोल और पाल। तो ये त्रिपक्षीय जो है वो चला था पाल, राष्ट्रकूट और गुर्जर प्रतिहार वंश के बीच में, ठीक है। और इसमें जो विजय प्राप्त की थी वो गुर्जर प्रतिहार वंश की अंत में हुई थी। अब हमारा प्रश्न है, सूफी मत के अनुसार खानकाहों से अभिप्राय है। खानकाहों के बारे में पहले भी बताया जा चुका है, पीछे भी ये प्रश्न ये रिपीट है। वह स्थान जहां पे सूफी संत बैठकों का आयोजन होता था उसे खानकाहों कहा जाता था। अब हमारा प्रश्न संख्या तेरह, चोल मंदिरों के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पहला लिखा है चोल मंदिर आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के केंद्र थे। दूसरा लिखा है लोह प्रतिमाओं का निर्माण चोल मंदिरों की मुख्य विशेषता थी। तीसरा है चोल मंदिर प्राय अपने आसपास विकसित होने वाली केवल ग्रामीण बस्तियों के केंद्र बन गए। चौथा लिखा है जनसाधारण द्वारा दी गई भूमि से चोल मंदिर संपन्न हो गए। तो मैं आपको बता दूं कि चोल मंदिर जो थे वो आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के केंद्र थे। तो पहला विकल्प यहाँ पे सही होगा।
अब हमारा प्रश्न संख्या चौदह, दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों के लिए लिखी गई तवारिख के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पहला लिखा है, तवारिख के लेखक शासकों को अच्छे शासन की आवश्यकता और न्याय संगत शासन पर बल देते थे। दूसरा है, लेखकों द्वारा तवारिख सुल्तानों से ढेर सारे इनाम पाने के लिए नई लिखी गई। दूसरा लिखा है, ये दिल्ली सल्तनत की प्रशासनिक भाषा उर्दू में लिखी गई। चौथा लिखा है, तवारिख उन लोगों द्वारा लिखी गई जो शायद ही नगरों में रहे। तो यहाँ का सही जवाब होगा पहला, तवारिख के लेखक शासकों को अच्छे शासन की आवश्यकता है और न्याय संगत शासन पर बल देने के लिए लिखी जाती थी। अब हमारा प्रश्न संख्या पंद्रह, उन्नीसवीं सदी में निम्नलिखित में से किसने कुरान शरीफ की आयतों का हवाला देते हुए महिलाओं की शिक्षा के लिए तर्क दिया? तो पहला है रुकैया सखावत हुसैन, दूसरा है मुमताज अली, तीसरा है सैयद अहमद खान और चौथा है जियाउद्दीन। तो हमारा सही जवाब है मुमताज अली, जिन्होंने महिलाओं की शिक्षा के लिए कुरान की आयतों का हवाला देते हुए जोर दिया या तर्क दिया। अब हमारा प्रश्न संख्या सोलह, कक्षा कक्ष में विद्यार्थियों को खुली पुस्तक अभ्यास करवाने के उचित कारण को चुनिए। ये क्वेश्चन शायद पहले भी आ चुका है। पहला विकल्प लिखा है, बिना तैयारी के विद्यार्थियों का मूल्यांकन करना। दूसरा है पाठ्य भाषा के प्रयोग को प्रोत्साहित करना। तीसरा है पाठ को विस्तृत रूप से याद करना। याद करना कभी नहीं होगा। फिर लिखा है पाठ को किसी विशेष प्रश्नों के संदर्भ में पढ़ना। तो यहाँ पर जो खुली पुस्तक अभ्यास करवाने के उचित कारण जो है वो है पाठ को किसी विशिष्ट प्रश्नों के संदर्भ में पढ़ना। ठीक है। अब हमारा प्रश्न संख्या सत्रह, सामाजिक विज्ञान के विषयों के अध्ययन का महत्व इसलिए है क्योंकि बच्चे इससे, पहला लिखा है लोकतंत्र के बारे में विस्तार से सीखते हैं, दूसरा है समाज और उसके पर्यावरण को समझ सकते हैं, तीसरा लिखा है भूत की घटनाओं का मूल्यांकन कर सकते हैं, चौथा लिखा है प्राकृतिक संसाधनों को संरक्षित कर सकते हैं। तो लिखा है सामाजिक विज्ञान के विषय में, जिसमें क्या-क्या होता है बार बार बताया गया आपको, भूगोल भी होता है, राजनीति विज्ञान भी होता है, और क्या होता है अर्थशास्त्र भी होता है, और इतिहास भी होता है। तो ये चार चीजें। अब अगर लोकतंत्र कहें तो इसमें केवल राजनीति है, लेकिन हम तो ये चार विषय पढ़ते हैं, ठीक है, इसको महत्व देंगे। तो भूत की घटनाएँ जो हम लोग इतिहास में पढ़ते हैं, तो ये भी बात सही है। फिर तीसरा लिखा प्राकृतिक संसाधन जो हम भूगोल में पढ़ते हैं। तो ये तीनों अलग अलग विषय पर चर्चा कर रहे हैं, लेकिन समाज में ये सारी बातें आ जाती है और हम इससे समाज और उससे रिलेटेड पर्यावरण के लिए इसको पढ़ते हैं, ठीक है। अब हमारा प्रश्न संख्या 18, सामाजिक विज्ञान के शिक्षण में चित्रकथा पट के प्रयोग के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या है? पहला लिखा है एक पक्षीय सूचना प्रदान करना, दूसरा लिखा है दिए गए वृतांत पर चर्चा को प्रोत्साहित करना, तीसरा लिखा है घटनाओं को वर्णन करना, चौथा लिखा है पाठ्य पुस्तकों को आकर्षक बनाना। तो चित्रकथा पट का जो प्रयोग हम करते हैं उससे हम वृतांत पर चर्चा के लिए प्रोत्साहित करते हैं, जिससे छात्र स्वतंत्र होकर अधिगम कर सकते हैं, सीख सकते हैं, यानी विकल्प दो। अब हमारा प्रश्न संख्या 19, भारतीय संसद की भूमिका एवं कार्यप्रणाली की समझ को विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे उचित क्रियाकलाप होगा या है? पहला लिखा युवा संसद का आयोजन, दूसरा लिखा विषय वस्तु का पठन, तीसरा लिखा है कार्य एवं जिम्मेदार का प्रभाव आरेख, फिर लिखा है संसद के अवरोध पर समाचार पत्र के लेखन पर चर्चा। तो वास्तविकता में अगर हमें भारतीय संसद की भूमिका और कार्य प्रणाली को बताना है तो हमें युवा संसद का आयोजन करना चाहिए, क्योंकि युवा संसद का आयोजन करने के लिए भूमिका एवं कार्य प्रणाली दोनों समझ सकते हैं, जिसमें बच्चे भारतीय संसद के विकास प्रक्रिया को समझ सकते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या 20, एक शिक्षिका विद्यार्थियों को सुझाव देती है कि वो एक तालिका बनाएँ जिसमें उनके द्वारा एक सप्ताह में उपयोग किए जाने वाले पानी की बाल्टियों की संख्या लिखी गई हो। इस गतिविधि के बाद वह पानी के प्रयोग और संरक्षण के बारे में चर्चा शुरू करती है। शिक्षिका कक्षा में किस प्रकार के अधिगम को प्रोत्साहित कर रही है? तो यहाँ पर यह प्रश्न शायद पर्यावरण में भी पूछा जा चुका है एक से पांच में। पहला लिखा है निगमनात्मक, दूसरा लिखा है वृत्त अध्ययन विधि, तीसरा लिखा है समस्या समाधान विधि, चौथा है पूछताछ विधि। तो देखो नियम निगमन में नियम से हम लोग पहले नियम नहीं पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पे कोई नियम पहले से नहीं बताए जा रहे हैं। दूसरा समस्या समाधान, ना ही यहाँ पर कोई समस्या थी, पानी को उपयोग करना था, उनकी बाल्टियों की संख्या लिखनी थी। फिर है पूछताछ, पूछताछ में भी नहीं है क्योंकि खुद करना था। तो यहाँ पे जो है वृत्त अध्ययन विधि जो है ऑप्शन सही होगा, ठीक है।
अब हमारा प्रश्न संख्या 21, सबसे उचित विकल्प को रिक्त स्थान में भरिए। पहला सवाल है, लाइन बढ़ते हैं। ज्ञान और विचारों को सुव्यवस्थित करने के लिए अवधारणात्मक संसाधनों में समय रेखा, सारांश और जो है खाली जगह और खाली जगह सम्मिलित है। पहला लिखा है शिक्षण प्रतिरूपण और दंड आरेख, दूसरा लिखा है स्मरण संकेत और समीक्षा प्रश्न, तीसरा लिखा है सूचना मानचित्र और अवधारणा मानचित्र, चौथा लिखा है अन्वेषणात्मक सॉफ्टवेयर और प्रश्न पत्र। तो यहाँ पर जो हमारा जवाब आएगा वो आएगा सूचना मानचित्र और अवधारणा मानचित्र, यानी कॉन्सेप्ट का खाका तैयार करना। अब हमारा प्रश्न पत्र क्रियाकलाप आधारित प्रश्न सामाजिक विज्ञान के पाठ को आनंददायी बनाते हैं, विवादास्पद बनाते हैं, लंबा बनाते हैं, विस्तृत बनाते हैं। तो क्रियाकलाप आधारित प्रश्न सामाजिक विज्ञान के पाठ को आनंददायी बनाते हैं ताकि हम उसको पढ़ें, इंटरेस्ट ले सकें और इंटरेस्ट बना रहे। अब हमारा प्रश्न संख्या 23, सामाजिक समस्याओं की समझदारी को विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से सबसे उचित विधि कौन सी है? सामाजिक समस्याओं की समझदारी को विकसित करने के लिए पहला लिखा है चलचित्र प्रदर्शन, दूसरा लिखा है चित्र निबंध, तीसरा लिखा है भूमिका निर्वाह और चौथा है वृत्त अध्ययन। तो सामाजिक समस्याएं जो है वो वृत्त अध्ययन के द्वारा हम लोग सीख सकते हैं और यही सर्वाधिक उपयुक्त विधि है। अब हमारा प्रश्न संख्या 24, जिसमें लिखा है एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों को सरकारी परियोजनाओं के बारे में जानकारी प्राथमिक स्रोतों के माध्यम से देना चाहती है। निम्नलिखित में से कौन सी योजना अनुपयुक्त है? क्या करना चाहती है वो? प्राथमिक स्रोतों से। पहला लिखा है विद्यार्थियों को पड़ोस में लागू होने वाली योजनाओं पर सर्वे। भाई योजनाएं जो हो चुकी है उनका सर्वे करेंगे तो योजनाएं जो कहीं ना कहीं छपी है उसके हिसाब से सर्वे करेंगे, तो यहाँ पर ये प्राथमिक तो नहीं है, ठीक है। फिर लिखा विद्यार्थियों के पड़ोस में लागू होने वाली परियोजना पर हुए खर्च पर एक रिपोर्ट, ये रिपोर्ट हम खुद बनाएंगे इसलिए ये सही है। फिर लिखा है सरकारी परियोजनाओं पर पुस्तक की समीक्षा, ये भी सही है। फिर लिखा है एक खंड विकास अधिकारी के साथ साक्षात्कार, ये भी प्राथमिक है। तो ये जो पहला ऑप्शन हमारा है ये हमारा प्राथमिक नहीं है, ठीक है।
अब हमारा प्रश्न संख्या 25, सामाजिक विज्ञान पर निम्नलिखित में से एक उचित और अर्थपूर्ण दत्त अभ्यास को चुनिए। पहला ऑप्शन लिखा है पाठ्य पुस्तकों में से सही उत्तर ढूंढना, दूसरा है पिछले वर्ष का अभ्यास, तीसरा है अवधारणाओं के परीक्षण का एक मौलिक अभ्यास, चौथा है पठन सामग्री का सार। तो सामाजिक विज्ञान पर निम्नलिखित में से एक उचित और अर्थपूर्ण दत्त अभ्यास को चुनिए, तो वो है पाठ्य पुस्तकों में से सही उत्तर को ढूंढना। ठीक है, अब हमारा प्रश्न संख्या 26, लोकतांत्रिक संस्थाओं के प्रति विद्यार्थियों में दोषदर्शिता को रोकने के लिए निम्नलिखित में से कौन से दो विकल्प सबसे उचित होंगे? पहला लिखा है आदर्श कार्य प्रणाली एवं सिद्धांतों पर बल देना, ये सही है। फिर लिखा है संस्थानों के बदलाव में संभावनाओं को इंगित करना, नहीं। फिर लिखा है सामाजिक विषमता की अपरिहार्यता पर बल देना, नहीं। फिर लिखा है चौथा जागरूक जनता की भूमिका को इंगित करना, ये सही है। यानी अब हम देखते हैं एक और चार किस्में हैं, तो विकल्प चार में एक और चार है। ठीक है, अब हमारा प्रश्न संख्या 27, उच्च प्राथमिक स्तर के सामाजिक जीवन की कक्षा में लैंगिक भूमिका पर विद्यार्थियों को बातचीत को प्रोत्साहित करने के लिए सबसे उत्तम निम्नलिखित में से कौन सी विधि है? पहला लिखा है प्रदर्शनी में जाना, दूसरा है विद्यार्थी द्वारा इंटरनेट पर ढूंढना, तीसरा है अनुदेशक पर निर्देशित चर्चा, चौथा है विशेषज्ञ द्वारा व्याख्यान। तो यहाँ पर यह है कि अनुदेशक पर निर्देशित चर्चा होगी, तो यहाँ पर उनके बारे में जिसमें विद्यार्थी अपने साथ घटित घटनाओं को प्रदर्शित करेंगे या प्रस्तुत करेंगे, जिससे उनको पता चलेगा कि लैंगिक भूमिका के पर बातचीत को प्रोत्साहित किया जा सकता है। अब हमारा प्रश्न संख्या 28, पोर्टफोलियो सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का एक महत्वपूर्ण माध्यम है, क्योंकि अभी पीछे वन टू फिफ्थ में शायद बताया भी गया था कि पोर्टफोलियो के अंतर्गत क्या-क्या होता है, ठीक है, या बाल विकास में बताया गया था। पहला विकल्प हमारा है विद्यार्थियों में कौशल के विकास को इंगित करता है, दूसरा है अनिवार्य है, तीसरा है क्रियान्वित करना सरल होता है, चौथा है न्यूनतम सूचना प्रदान करता है। तो पोर्टफोलियो एक सतत और व्यापक मूल्यांकन का महत्वपूर्ण माध्यम है, क्योंकि ये विद्यार्थियों में कौशल के विकास को इंगित करता है या बताता है।
अब हमारा प्रश्न संख्या उनतीस, जब आप विद्यार्थियों को एक ऐतिहासिक स्मारक दिखाते हैं तब आप उन्हें किस प्रकार के अधिगम के स्रोत से सीखने के लिए प्रोत्साहित कर रहे हैं? पहला है लेखा चित्रकला संसाधन, दूसरा है पारंपरिक लोक संसाधन, तीसरा है प्राथमिक स्रोत और चौथा है पाठ्य स्रोत। जब ऐतिहासिक स्मारक को हम देखते हैं तो हम वहां पर प्राथमिक स्रोत से सीखते हैं। हर बार हर पेपर में ये प्रश्न आ रहा है कि प्राथमिक स्रोत, प्राथमिक स्रोत, प्राथमिक स्रोत। यहाँ पर दो प्रश्न आपको मिले हैं प्राथमिक स्रोत पे। पहला आया था प्राथमिक स्रोत में कौन सा विकल्प नहीं है, और अब यहाँ पे आया है कि ऐतिहासिक स्मारकों को दिखा रहे हैं तो कौन से स्रोत या किस स्रोत से वो सीखने के लिए या अधिगम के लिए प्रोत्साहित कर रहे हैं। ठीक है, अब प्रश्न संख्या तीस, कल्पना कीजिए कि आपको श्रीरंगपट्टम युद्ध के टीपू सुल्तान की मौत के बारे में खबर देने वाले दो पुराने अखबार मिलते हैं। एक अखबार ब्रिटेन का है और दूसरा मैसूर का। दोनों अखबारों के लिए इन घटनाओं के बारे में एक एक सुर्खी लिखने के लिए कहते हैं। कक्षा आठ के इतिहास की पाठ्य पुस्तक में इस क्रियाकलाप को शामिल करने का क्या कारण है? पहला है ब्रिटेन द्वारा राज्य में मिलाए जाने वाले अभिलेख तैयार करना। भाई दोनों अखबारों की बात कर रहा है तो ये नहीं कह सकते। ठीक है, फिर लिखा है लोगों को ब्रिटिश नीतियों के बारे में बताना, नहीं, ये भी नहीं होगा। तीसरा लिखा है विद्यार्थियों में लिखने के कौशल को विकसित करना, नहीं। फिर लिखा है चौथा, विद्यार्थियों में विचारों की विविधता की अवधारणा को विकसित करना, तो हमारा विकल्प चार ही यहाँ पर सही होगा। ठीक है, अब हमारा प्रश्न संख्या इकतीस, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन लोकतंत्र के संबंध में गलत है? पहला लिखा है लोकतंत्र में एक शासक के पास देश पर शासन करने की संपूर्ण शक्ति होती है। नहीं भाई, यही गलत है, क्योंकि लोकतंत्र में जो है लोगों द्वारा लोगों में से ही किसी एक को शासक चुना जाता है जो उस शासन को करता है, यानी सब मिलकर एक नेता को चुनते हैं। ठीक है, लोकतंत्र में देश के सभी नागरिकों को पसंदीदा की छूट होती है, तो भाई एक के हाथ में कैसे रह गया। ठीक है, फिर लोकतंत्र में लोगों के लिए लोगों के लिए लिए गए निर्णय पर प्रश्न उठा सकते हैं। लिए गए निर्णय पर लोग जो है, लोकतंत्र में नागरिकों को कुछ स्वतंत्रताएं प्राप्त होती है। ठीक है, तो पहला जो है एक ही आदमी के हाथ में शासन होता है, ऐसा नहीं है। ठीक है, फिर वो तानाशाही कहलाएगा।
अब हमारा प्रश्न संख्या बत्तीस, अभियानों के फलस्वरूप महिलाओं के संरक्षण के लिए नए कानून बने। निम्नलिखित प्रताड़नाओं में से किस एक के कारण पर महिलाओं को सुरक्षित करने के लिए 2006 में कानून बना? पहला लिखा बच्चों के साथ दुर्व्यवहार, भाई ये महिलाओं के लिए वाला नहीं है। दूसरा है समान वेतन, ये भी नहीं है। फिर है घरेलू हिंसा और यौन प्रताड़ना, दो यहाँ पर है जिसमें हम जिस विकल्प 2006 के लिए जाएंगे तो वो है घरेलू हिंसा। घरेलू हिंसा पर जो है अधिनियम भारत सरकार द्वारा बनाया गया था हितों की रक्षा के लिए और उनके संरक्षण के लिए 2005 में, और इसे लागू किया गया आपका 26 अक्टूबर 2006 को। ठीक है, ये लागू की तारीख है। अब हमारा प्रश्न संख्या 33, संचार माध्यम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा गलत है? पहला लिखा है संचार का लोगों तक जानकारी पहुंचाना एक महत्वपूर्ण कार्य है, बिल्कुल सही बात है। संचार माध्यम की कार्य प्रणाली में नियमित सरकारी हस्तक्षेप रहता है, नहीं, सरकारी हस्तक्षेप नहीं रहता, ये स्वतंत्र है। विज्ञापनों द्वारा धन कमाया जाता है, सही है। जनसंचार द्वारा उपयोग में लाई जाने वाली तकनीकें बदलती रहती है, ये भी सही है। अब हमारा प्रश्न संख्या 34, समाचार चैनल पर विज्ञापन का मूल्य निर्भर करता है बड़े व्यापारिक घरानों पर। तीसरा लिखा है कंपनी क्षेत्र पर। तीसरा है चैनल की लोकप्रियता पर। चौथा लिखा है दर्शकों की मांग पर। तो चैनल की लोकप्रियता पर जो है विज्ञापन का मूल्य निर्धारित होता है। अब हमारा प्रश्न संख्या 35, जनहित याचिका के संदर्भ में नीचे दिए गए दो कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। पहला है यह ऐसी व्यवस्था है जिसके माध्यम से सरकार के क्रियाकलापों के विषय में आवश्यक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नहीं, वो आर टी ई है जिसके बारे में हमें सूचना जब प्राप्त करनी होती है। दूसरा लिखा है यह एक ऐसी व्यवस्था है जिसके माध्यम से किसी व्यक्ति या संस्था को जिनके अधिकारों का उल्लंघन हुआ है उन्हें न्याय पाने के लिए उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय में याचिका दायर करने का अधिकार प्रदान किया गया है। यानी पहला गलत है, दूसरा सही है। तो यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन आएगा वो आएगा पहला गलत और दूसरा सही के लिए पहले ऑप्शन में है फर्स्ट गलत सेकंड सही।
अब हमारा प्रश्न है, संसद के प्रश्नकाल सत्र के संबंध में एक और दो दोनों कथनों पर विचार कीजिए और निम्नलिखित विकल्पों में से सही विकल्प का चुनाव कीजिए। पहला है, सांसद सरकार के कामकाज के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। दूसरा है, यह एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें कार्यकारिणी विधायिका विधायिका, यहाँ पे लिख दिया विधायिका विधायिका को नियंत्रित करती है। तो यहाँ पर जो ये बातें दोनों हैं, ये इसमें पहली सही है और दूसरी जो है वो गलत है। संसद में प्रश्नकाल के दौरान सरकार के कामकाज से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं और उसकी जानकारी ली जाती है। तो यहाँ पर पहला सही है और दूसरा गलत है, यानी ऑप्शन सी के पास जाएँगे। अब हमारा प्रश्न संख्या सैंतीस, न्यायिक समीक्षा पर दिए गए निम्नलिखित दो कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। तो पहले में लिखा है, संसद द्वारा पारित किया गया कोई कानून संविधान के आधारभूत ढांचे का उल्लंघन करता है तो न्यायपालिका ऐसे कानून को रद्द कर सकती है। तो ये बात सही है, ठीक है। फिर लिखा है कि कोई विधेयक न्यायपालिका के द्वारा पास किए बिना कानून नहीं बन सकता, ये गलत है, यानी पहला सही है और दूसरा गलत है, यानी ऑप्शन थ्री। अब हमारा प्रश्न संख्या अड़तीस, भारतीय संविधान के अनुसार भारतीय धर्मनिरपेक्ष राज्य के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है? तो पहले तो आपको ये बता दूँ कि जो धर्मनिरपेक्ष शब्द है ये बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया था वर्ष 1976 में, ठीक है। और अब आगे बढ़ते हैं। पहला लिखा है कि राज्य सरकारी संस्थाओं को धर्म विशेष विशिष्ट मूल्यों को प्रदर्शित और प्रोन्नत करने की अनुमति प्रदान करता है। नहीं भाई, धर्मनिरपेक्ष का मतलब हुआ किसी भी एक धर्म को वो प्रोत्साहित नहीं कर सकते, ठीक है। फिर लिखा राज्य धर्म से एकदम पृथक नहीं है परंतु एक निश्चित दूरी बनाए रखता है, सही है। भारतीय राज्य किसी एक विशिष्ट धार्मिक समुदाय द्वारा शासित नहीं है, यह भी सही है। फिर लिखा राज्य किसी धर्म विशेष को न तो थोपेगा न ही लोगों को धार्मिक स्वतंत्रता छीन सकता है। ये तीन सही है, ये पहला वाला गलत है। अब हमारा प्रश्न संख्या उनतालीस, भारतीय राज्य की सरकार किस प्रकार की है? पहला अध्यक्षात्मक, दूसरा लिखा है लोकतांत्रिक, तीसरा है साम्यवादी, चौथा है पूंजीवादी। तो अभी पीछे भी बात हुई थी लोकतंत्र की, जिस तरीके से सब लोग मिल करके जनता द्वारा जनता के लिए जनता से एक व्यक्ति को चुना जाता है, यानी लोकतांत्रिक, ठीक है।
अब हमारा प्रश्न संख्या चालीस, जातीय समानता को प्रचारित करने के लिए निम्नलिखित से किसने सत्य शोधक समाज की स्थापना की? पहला है हरिदास, दूसरा ज्योतिबा फूले, तीसरे घासीदास, चौथा है नारायण गुरु। तो ज्योतिबा फूले ने जो है वो सत्य शोधक समाज की स्थापना की थी। अब हमारा प्रश्न संख्या इकतालीस, उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन के बैरकपुर में अपने अफसरों पर हमला करने के आरोप में निम्नलिखित में से किसको फांसी पर लटका दिया, जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो कहा जाता है जनक, जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति उनके हिसाब से चालू हुई, और ये थे मंगल पांडे, और इनको 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी दे दी गई थी। ठीक है। अब हमारा प्रश्न संख्या बयालीस, अंग्रेजों की सर्वोच्चता नीति के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पहला लिखा है, इसने इस बात पर बल दिया कि प्राप्त जानकारी के विपरीत यूरोपीय जानकारी देने का तरीका व्यवहारिक रूप से लाभकारी है नहीं। फिर लिखा है, इसने घोषित किया कि इंग्लैंड में कोई भी अन्य व्यापार करने वाले समूह ईस्ट इंडिया कंपनी में स्पर्धा नहीं कर सकेगा। इसमें घोषित किया गया कि भारतीय शासक की मृत्यु बिना पुरुष वारिस के होती है तो उसके राज्य का अधिग्रहण कर लेगा, यह इस नीति का नहीं था। तो कंपनी का दावा था कि उसकी सत्ता सर्वोच्च है, इसलिए भारतीय राज्यों से ऊपर है, यही सर्वोच्चता नीति थी। अब हमारा है ग्रहों के निम्नलिखित समूह में से किस समूह के चारों ओर छल्ले हैं? ठीक है, शनि, नेपच्यून, मंगल। दूसरा में लिखा है शनि, शुक्र, नेपच्यून। तीसरा लिखा है शनि, शुक्र, मंगल। चौथा लिखा है शनि, बृहस्पति और यूरेनस। यही सही जवाब है, जिनके चारों तरफ धूल के कण, गैस के घेरे, जिन्हें छल्ला कहा जाता है, पाए जाते हैं। फिर है पृथ्वी को भू आभ के रूप में क्यों वर्णित किया जाता है? पृथ्वी का दो तिहाई भाग जल से ढका है। दूसरा लिखा है जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियां केवल पृथ्वी पर पाई जाती है। तीसरा लिखा है पृथ्वी ध्रुवों के पास थोड़ी चपटी है। पृथ्वी न तो अधिक गर्म है न ही अधिक ठंडी, लेकिन भू आभ कहने का कारण है पृथ्वी ध्रुवों के पास थोड़ी चपटी है। अब है पृथ्वी से चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है, क्योंकि चंद्रमा केवल पृथ्वी का एक चक्कर लगाता है परंतु अपने अक्ष पर नहीं घूमता नहीं।
फिर लिखा है, चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर नहीं लगाता, केवल अपने अक्ष पर घूमता है, नहीं। फिर लिखा है, चंद्रमा अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने से कई अधिक समय पृथ्वी का चक्कर पूरा करने में लेता है, नहीं। फिर लिखा है, चौथा, चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर पूरा करने में जितना समय लेता है, उतना ही समय अपने अक्ष पर पूरा करने के लिए लेता है, यही सत्य है। ठीक है? अब हमारा प्रश्न है, यूराल पर्वत किसको अलग करता है? तो यूराल पर्वत जो है, अफ्रीका और यूरोप, दूसरा लिखा है, उत्तरी अमेरिका और दक्षिण अमेरिका, तीसरा है अफ्रीका और एशिया, चौथा है एशिया और यूरोप। तो जो यह है, यूराल एवं काकेश जो पर्वत है, वो एशिया और यूरोप को अलग करते हैं। ठीक है, ये विश्व का सर्वाधिक नगरीकृत महाद्वीप है। अब हमारा प्रश्न संख्या सैतालीस, भूपर्पट्टी में वह स्थान जहां से भूकंपीय तरंगें आरंभ होती है उसे कहा जाता है, तो वो कहलाता है अभिकेंद्र। क्या कहलाता है? अभिकेंद्र कहलाता है। और जहां पर सर्वाधिक भूकंपीय तरंगें उत्पन्न होती है उसे भूकंप मूल कहते हैं। ठीक है, अब है वायुमंडल की निम्नलिखित परतों में से कौन सी परत हवाई जहाज उड़ाने के लिए आदर्श मानी जाती है? सारी परतों को पहले ही बता चुके हैं। जहां पर ताप समान होता है वहां पर हवाई जहाज उड़ते हैं। सम यानी बराबर और ताप यानी समताप मंडल जो है वहां पर हवाई जहाज उड़ते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या उनचास, निम्नलिखित में से पृथ्वी पर तापमान के वितरण को प्रभावित करने वाला महत्वपूर्ण कारण है। पहला लिखा है पार्थिव विकिरण, दूसरा लिखा है समुद्र से दूरी, तीसरा लिखा है सूर्य तपन, चौथा है सौर विकिरण। तो सौर विकिरण जो है वो सबसे ज्यादा प्रभावित करने वाला कारक है। हमारा प्रश्न संख्या पचास, अमेजन बेसिन के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पहला लिखा है अमेजन नदी डेल्टा का निर्माण करती है जो मैंग्रोव वनों से ढका है। दूसरा लिखा है अमेजन नदी basin Brazil, Peru, Bolivia, Argentina के भाग में प्रवाहित है। तीसरा है अमेजन बेसिन भूमध्य रेखीय प्रदेश में आता है, ये बात सही है। ठीक है, और अमेजन बेसिन डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, ये भी सही है। ठीक है, अमेजन नदी ब्राजील, कोलंबिया और पेरू में बहती है। ब्राजील, कोलंबिया इसमें नहीं है, कोलंबिया और पेरू में बहती है, न कि बोलीविया और अर्जेंटीना। ठीक है, फिर लिखा है अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अब है, विश्व में भारत का सबसे ऊंचा सड़क मार्ग निम्नलिखित में से कौन सा है? सभी को पता है, मनाली और लेह जो मार्ग है वो सबसे ऊंचा है। ये राजमार्ग 4000 मीटर की ऊंचाई पर है। ठीक है। अब प्रश्न संख्या बावन, भूस्खलन को नियंत्रित करने के लिए निम्नलिखित में से न्यूनीकरण यानी कम करने वाली क्रियाविधि कौन सी नहीं है? पहला लिखा है, भूस्खलन को रोकने के लिए वनस्पति आवरण को कम करना। भाई वनस्पति आवरण कम हो जाएगा तो मामला गड़बड़ हो जाएगा, यही ऑप्शन हमारा सही है। ठीक है, वनस्पति आवरण तो हमें बढ़ाना पड़ेगा। अब हमारा प्रश्न संख्या तिरपन, निम्नलिखित में से किसके उत्पादों को काला सोना कहा जाता है? वन टू फिफ्थ में भी पूछा जा चुका है, पेट्रोलियम पदार्थ को काला सोना कहा जाता है। प्रश्न संख्या 54, कौन सा भारत का परमाणु ऊर्जा संयंत्र नहीं है? कह रहा है नरोरा, पोखरण, कलपक्कम, तारापुर। तो यहां पर जो हमारा ऑप्शन है पोखरण जो है वो नहीं है। ठीक है, क्यों नहीं है पोखरण? पोखरण एक परमाणु परीक्षण स्थल है। ठीक है, जहां पर उन्नीस सौ चौरासी में और 1999 में जो है क्या किया गया था? परमाणु परीक्षण किया गया था। और आपको ध्यान रखना है नरोरा यूपी में है, कलपक्कम जो आपका है तमिलनाडु में है और तारापुर आपका महाराष्ट्र में है। ठीक है, अब हमारा प्रश्न संख्या पचपन, निम्नलिखित देशों में से किस में स्थानांतरित कृषि को मिल्पा कहा जाता है? पहला लिखा है मैक्सिको, दूसरा ब्राजील, तीसरा लिखा है भारत, चौथा लिखा है मलेशिया। तो मिल्पा जो कहा जाता है वो मैक्सिको में स्थानांतरित कृषि को कहा जाता है। अब हमारा प्रश्न संख्या छप्पन, निम्नलिखित उद्योगों में से कौन सा सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है? मारुति उद्योग प्राइवेट लिमिटेड प्राइवेट है, टाटा प्राइवेट है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ये आपका सार्वजनिक यानी कि पब्लिक कंपनी है। और आगे चलते हैं।
अब हमारा प्रश्न संख्या सत्तावन, ग्राम सभा के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पहला, सभी ग्राम पंचायतों की विकास संबंधी योजनाओं का ग्राम सभा में पुनरीक्षण होता है। दूसरा लिखा है, ग्राम सभा सभी ग्राम पंचायतों को धनराशि के वितरण को नियमित करती है। तीसरा लिखा है, ये ज़िले में सभी गांवों के सरपंचों की बैठक का स्थल है। चौथा लिखा है, ग्राम सभा का सचिव ग्राम सभा और ग्राम पंचायत की बैठक बुलाने तथा कार्यवाही का आलेख करने के लिए उत्तरदायी होता है। यही विकल्प हमारा सही है। अब हमारा प्रश्न संख्या अट्ठावन, लोकतंत्र में लोगों की सहभागिता पर दिए गए निम्नलिखित दो कथनों पर विचार करो और सही उत्तर का चयन करो। पहला कह रहा है, लोकतंत्र में सामाजिक आंदोलनों को संगठित करना सरकार और उसके कार्य को चुनौती देने का एक तरीका है। दूसरा है, लोकतंत्र सभी लोगों को भागीदार होने की अनुमति देता है, लेकिन समाज के सभी वर्ग के लोग ऐसा करने में समर्थ नहीं है। दोनों ही बातें सत्य है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन थ्री होगा। अब हमारा है निम्नलिखित में से तिब्बत का राष्ट्रीय ग्रंथ है। पहला है सिद्ध सागा, दूसरा है निर्वाण सागा, तीसरा है बुद्ध सागा, चौथा है केसर सागा। तो सही जवाब है केसर सागा। अब अंतिम प्रश्न, पटवारी द्वारा दिए गए कार्यों के विषय में दो कथन दिए गए हैं जिन पर विचार करना है और सही उत्तर का चयन करना है। पहला, पटवारी एक गांव अथवा गांव के समूह की भूमि का अद्यतन लेखा जोखा रखता है। भाई सही बात है, यही करता है। दूसरा, पटवारी अपने अधिकार क्षेत्र में लगाई गई फसलों के बारे में सरकार को सूचना देने के लिए उत्तरदायी है, ये भी सही है। यानी पहला और दूसरा दोनों कथन सही है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक करें, कमेंट करें। तब तक के लिए धन्यवाद। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे।